Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश एंड बेहतरीन चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 5 एजुकेशन। एंड आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर 1 पढ़ने वाले हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों यार आपको बता दूं कि यार चैप्टर का नाम ही एजुकेशन है और हम सब क्या कर रहे हैं अभी इस वक्त एजुकेशन ही ले रहे हैं, यानी कि पढ़ाई कर रहे हैं ऑब्वियसली। तो देखो यार हमारे लाइफ में ना एजुकेशन का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वैल्यू है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन है। अगर यही एजुकेशन नहीं होता तो आप और मैं कनेक्ट नहीं हो पाते। अगर मेरे पास मैंने एजुकेशन नहीं ली होती तो शायद मैं आपको नहीं पढ़ा पा रहा होता। आप अगर एजुकेशन नहीं ले रहे होते तो शायद आप इस वक्त अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप स्क्रीन के सामने बैठ के मेरा वीडियो नहीं देख पा रहे होंगे। यानी कि education is the key of the success, ये हम हमेशा से बोलते हैं। जितने भी बड़े बड़े मिलियनर है, बिलियनर है, वो हमेशा से एक चीज बोलते हैं कि यार एजुकेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये एजुकेशन जो होता है या फिर एजुकेशन जो बोल लो, जो भी प्रोनाउंसिएशन है इसका, जो भी बोल लो यार, इसमें एक चीज समझने वाली बात यह है, एजुकेशन का मतलब ये नहीं है कि आप जो पहले स्टैंडर्ड से लेकर 10वीं तक पढ़ते हो, 10वीं से 12वीं तक पढ़ते हो, फिर आप ग्रेजुएशन करते हो, पीएचडी करते हो, एमबीबीएस बनते हो, डॉक्टर, लॉयर, आईएएस, सब जो बनते हैं, वो नहीं है दोस्तों। एजुकेशन का मतलब वो नहीं होता है। Education is the is the is the pattern. हम क्या बोलते हैं कि एक तरीके से एक सीढ़ी है, एक लैडर है चढ़ने वाला, लेकिन मेन इंपॉर्टेंट एजुकेशन का जो फल होता है वो होता है नॉलेज। अगर आपके पास एजुकेशन लेने के बाद ये यहाँ पे ये जो है ना दो कानों के बीच में क्या है हमारे पास, खोपड़ी, खोपड़ी के अंदर क्या है, भेजा। तो भेजे के अंदर अगर भेजा नहीं रहेगा तो हमको पता नहीं चलेगा कि किसने हमको भेजा। <laughs> तो ये जोक था, जाने दो, बहुत गंदा जोक मारता हूं मैं, लेकिन फिर भी यार एक इंपॉर्टेंट चीज ये है आपको बताने के लिए कि यार नॉलेज ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है एजुकेशन से। कुछ बंदे ऐसे हैं, मैं एग्जांपल के तौर पे बोलूंगा, फिर आते हैं टॉपिक के ऊपर भी आएंगे यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पे ये बोल रहा हूं कि यार कुछ बंदे ऐसे हैं जो 10th पास हैं खाली, जो कुछ बंदे ऐसे हैं जिन्होंने यार 10th भी कंप्लीट नहीं किया है और आज वो मिलियनेयर बिलियनेयर बन के बैठे हो। जाके गूगल से सर्च कर लेना, ऐसे ऐसे बंदे आपको मिलेंगे। क्या किया उन्होंने स्पेशल? नॉलेज। नॉलेज लो, प्रैक्टिकल नॉलेज लो। कुछ चीजें मैं बताता हूं तो उसका कंसेप्चुअल नॉलेज याद रखो कि इसका रियल लाइफ में क्या यूज है। तो अगर ये आप ये सब चीजें नोटिस करोगे और नॉलेज को ग्रास्प करोगे, कंसेप्चुअल नॉलेज को लोगे ना यार, तो डेफिनेटली लाइफ में आगे बढ़ोगे और मेरी बात याद रखोगे जिंदगी में, ठीक है। तो इसी के साथ आज के वीडियो की शुरुआत करेंगे। अगर आपको पसंद आता है हमारा चैनल तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो वीडियो को, एंड साथ ही में हमारे दो और चैनल है, J R talks and J R vlogs, उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लेना यार, बहुत हेल्प की जरूरत है यार आप लोग के यार, करो जाके यार, अपना ही चैनल है यार वो दोनों, ठीक है। और हाँ, प्लेलिस्ट को भी चेक करते रहना, प्लेलिस्ट में बाकी सब्जेक्ट्स के वीडियोस पूरे टोटली अपडेटेड है, अपलोडेड है, साइंस मैथ्स पूरा कंप्लीट हो चुका है, तो आप देख सकते हो जाके, ठीक है। चलो आते हैं टॉपिक के ऊपर, एजुकेशन। जैसे मैंने बोला कि एक जमाना था लगभग आ, हम हमारी जब आज़ादी हुई, लाइक 1947 में हम आज़ाद हुए, आप सभी जानते हैं। तो 1947 में आज़ाद होने के बाद 1950 में 1951 में मतलब इसके लगभग चार साल के बाद एक सेंसस ऑर्गेनाइज किया गया। What do you mean by census? जैसे कि हम लोग पॉपुलेशन को काउंट करते हैं ना, हर दस हर दस साल पे हम पॉपुलेशन पूरे इंडिया में काउंट करते हैं कितना है, मतलब एक साल दो साल पहले 120 करोड़ था, आज 135 करोड़ है, ऐसा इस हिसाब से हम लोग काउंट करते हैं। तो 1951 में जब फर्स्ट टाइम इंडिया, जब इंडिपेंडेंट इंडिया हो चुका था, क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें इंडिपेंडेंस मिल चुका था, तो इंडिपेंडेंट जब हो चुका था हमारा इंडिया, उसके बाद हमने क्या किया, सेंसस काउंट किया। और सेंसस में भी ये एक चीज काउंट किया कि हमारे देश में लिटरेसी रेट कितना है। तो उस टाइम पे जो लिटरेसी लेवल था वो सिर्फ सत्रह परसेंट था, यानी कि उस जमाने में नाइनटीन फिफ्टी वन में, सोचो आज से कुछ लगभग सत्तर साल पुरानी बात है ये, लगभग सेवेंटी ईयर्स, तो वो टाइम पे लिटरेसी लेवल, लिटरेसी का मतलब क्या होता है दोस्तों, लिटरेसी का मतलब होता है कितने लोग पढ़े लिखे हैं। तो सिर्फ इंडिया में सत्रह परसेंट लोग पढ़े लिखे थे यार, इमेजिन, जस्ट इमेजिन, सिर्फ सेवनटीन परसेंट लोग इंडिया में पढ़े लिखे थे। यानी कि सिर्फ अगर सौ लोग होंगे, अगर सौ लोग होंगे तो सौ में से सिर्फ सत्रह लोग को पढ़ाई लिखाई करना आता है, यानी कि वो कुछ चीज पढ़ पाएंगे लिखा हुआ, कुछ चीज बोल पाएंगे लिखा हुआ, बाकी सब इलिटरेट। सोचो यार, इतनी बुरी हालत थी हमारे इंडिया की, ठीक है। और ये हर साल होने लगा, यानी कि नाइनटीन फिफ्टी वन में सेंसस करवाया गया, फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूं फिर से नाइनटीन सेवेंटी वन में कराया गया, उसके बाद फिर से यहाँ पे नाइनटीन एटी वन में कराया गया, उसके बाद फिर से अगर मैं बात करूं कराया गया नाइनटीन नाइनटी वन में, और उसके बाद टू थाउजेंड वन में। यहां तक का डेटा आपके सिलेबस में मेंशन है, लेकिन इसके आगे भी बहुत सारे डेटा होंगे जो कि आपके मेंशन नहीं किया हुआ है, लेकिन कोई बात नहीं यार, ठीक है। तो नाइनटीन सेवेंटी वन की बात करें, जैसे इक्यावन में कितना था, सेवनटीन परसेंट था, लेकिन धीरे धीरे लोग को समझ में आने लगा कि पढ़ाई कितना इंपॉर्टेंट है। तो सेवेंटी वन में, नाइनटीन सेवेंटी वन में थर्टी फोर परसेंट हो गया लिटरेसी लेवल, उसके बाद थोड़ा सा और बढ़ा, अगले दस साल में फोर्टी थ्री परसेंट हो गया, फिर नाइनटीन नाइनटी वन में थोड़ा और बढ़ गया, ये हो गया फिफ्टी टू परसेंट, और टू थाउजेंड वन में यानी आज से लगभग बीस साल पहले, तो बीस साल में जो लिटरेसी रेट था वो था सिक्सटी फोर परसेंट, ठीक है। अभी का डेटा मेरे पास नहीं है, नहीं तो मैं आपको बताता कि एग्जैक्टली कितना है, लेकिन चलो बीस साल पहले की बात कर लेते हैं। तो सिक्सटी फोर परसेंट लोग, यानी कि हंड्रेड में से अगर हम कंपेयर करेंगे तो सिक्सटी फोर लोग ऐसे हैं जो पढ़े लिखे होंगे। तो ये बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन ये बहुत खराब बात भी है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी फोर परसेंट, यानी कि देखा जाए तो छत्तीस लोग ऐसे अभी भी हैं जो पढ़े लिखे नहीं है, तो ये बहुत गलत बात है। तो इसको कैसे आगे बढ़ाना है, गवर्नमेंट ने वो टाइम पे बहुत ज्यादा फोकस किया था जब इंडिपेंडेंस हो गया। तो इसीलिए सबसे पहला जो टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे वो है दोस्तों प्राइमरी एजुकेशन, क्योंकि देखो सबसे पहले पढ़ाई में जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो क्या होती है, सबसे शुरुआती पढ़ाई। क्योंकि अगर आप कोई एक नॉर्मल बच्चे हो, जैसे कि अगर आप पांच साल के बच्चे हो, पांच साल का आपका उम्र हो गया, अब पांच साल की उम्र में आपको अगर किताबें पकड़ाए जाएंगे तो आपको किताबों में इंटरेस्ट आने लगेगा, आपको मजा आने लगेगा कि A for apple, B for ball होता है, सी फॉर कैट होता है, वन टू थ्री आपको हंड्रेड तक बोलने आता है कि नहीं। वो धीरे धीरे आप पढ़ने लगोगे तो आपको मजा आने लगेगा। शुरुआती दिनों में मजा आता है, कुछ नई चीज सीखते तो मजा आता है। लेकिन वही पांच साल की उम्र में आपको कोई गलत काम करना सिखा दे, चोरी करना सिखा दे, भीख मांगना सिखा दे, तो आप वही करोगे जिंदगी भर, क्योंकि आपको बचपन से वही सिखाया गया था। तो इसीलिए ये चीज को चेंज करने के लिए, लिटरेसी लेवल को आगे बढ़ाने के लिए, हमारे एजुकेशन सिस्टम को आगे बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ने बहुत सारी चीजें प्लान की, और उसमें से सबसे पहला जो चीज था वो था दोस्तों प्राइमरी एजुकेशन प्रोवाइड करना, ठीक है, प्राइमरी एजुकेशन।
लिखते हैं इसको हम लोग हेडिंग में प्राइमरी एजुकेशन। और जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे स्कूल में, जैसे हम स्कूल में जब पढ़ते हैं तो स्कूल में हम लोग पहले जूनियर केजी में जाते हैं, यानी कि एलकेजी वगैरह जो बोलते हैं ना हम लोग, जूनियर केजी, सीनियर केजी बोलते हैं। उसके बाद फर्स्ट स्टैंडर्ड आता है, तो फर्स्ट स्टैंडर्ड आता है, second standard, third, fourth and fifth standard. तो ये जो फर्स्ट से लेके फिफ्थ और जो चीज़ें होती है, जैसे जूनियर और सीनियर को तो हम लोग नर्सरी बोलते हैं, किंडरगार्टन बोलते हैं, या फिर उसके पहले के भी चीज़ों को। लेकिन उसके बाद जो फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक आता है उसको हम लोग प्राइमरी एजुकेशन बोलते हैं। क्यों? क्योंकि उसी दौरान हमको बहुत सारी ऐसी प्राइमरी चीज़ें सिखाई जाती है, जैसे कि बोलना सिखाया जाता है प्रॉपर तरीके से, रीड करना सिखाया जाता है, वर्ड्स को आइडेंटिफिकेशन करना पहचा पढ़ाया जाता है, सेंटेंस को पढ़ना सिखाया जाता है, हिंदी लिखना, मराठी लिखना, इंग्लिश लिखना सिखाया जाता है, पेंसिल से लिखना सिखाया जाता है, उसके थोड़े दिनों के बाद पेन से लिखना सिखाया जाता है। तो धीरे धीरे हम लोग अपना फाउंडेशन बिल्ड करते हैं और धीरे धीरे बड़े होने के बाद आप लोग अगर नाइन्थ स्टैंडर्ड के बच्चे हो तो यार नाइन्थ स्टैंडर्ड के बच्चों आप अपने आप को चार साल पहले, पांच साल पहले इमेजिन करके सोचना कि हम पहले कैसे थे और आज कैसे। आज आप लोग पेन से लिखते हैं, आज आप धड़ाधड़ लिख सकते हो, धड़ाधड़ पढ़ सकते हो, क्योंकि आपके अंदर वो टैलेंट आ चुका है। क्यों? क्योंकि आपने लिया था प्राइमरी एजुकेशन और आज आप है सेकेंडरी एजुकेशन में, करेक्ट है। फिर टेंथ पास कर लोगे तो हो जाएगा हायर सेकेंडरी हो जाएगा, करेक्ट है, हायर सेकेंडरी हो जाएगा। फिर ग्रेजुएशन में चले जाओगे, ग्रेजुएशन में, इंजीनियरिंग में, ये सब बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोग को अपने लाइफ में मिलेगी। तो प्राइमरी एजुकेशन की बात करें, ये जो स्कूल था ये लगभग दिया जाता है छह साल से चौदह साल के बच्चों तक। सिक्स ईयर से स्टार्ट किया जाता है प्राइमरी एजुकेशन, सिक्स से फोर्टीन ईयर्स तक बच्चों तक का ये चीज़ प्रोवाइड किया जाता है। और लगभग 1988 में जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट थी, इन्होंने ये सब चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचा एंड इस चीज़ को लागू करने के लिए सोचा कि यार मतलब एटलीस्ट कुछ ऐसे हम लोग रूल्स बना देंगे कि मैंडेटरी हो जाएगा कि छः से फोर्टीन ईयर्स के बच्चों तक यहाँ पे आपको प्राइमरी एजुकेशन लेना ही मिलेगा। और यहाँ पे उन्होंने इस चीज़ को इंप्रूव करने के लिए और एजुकेशन को ज़्यादा डिमांडिंग बनाने के लिए उन्होंने एक ऑपरेशन शुरू किया जिसका नाम था ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, ठीक है ना। देखो आपने ऑपरेशन थंडर बोर्ड के बारे में सुना होगा, जो इसके पहले मैंने चैप्टर में एक्सप्लेन किया था, वो अमृतसर वाला, ठीक है ना, वो आप गोल्डन टेम्पल वाला सीन मैंने आपको बताया था, आपको याद होगा। तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड यानी वो जमाने में ब्लैक बोर्ड होता था, आज मैं आपको पढ़ा रहा हूँ व्हाइट बोर्ड पे, व्हाइट बोर्ड विथ मार्कर पढ़ा रहा हूँ। अभी तो और टेक्नोलॉजी आ गया, डिजिटल बोर्ड वगैरह आ गए, हम भी लगा लेंगे यार, टेंशन मत लेना यार। अभी तो हमने शुरुआत किया है, डेढ़ साल ही हुआ है हमारे ट्यूटोरियल्स को, JR Tutorials को, लेकिन टेंशन मत लेना, ठीक है ना। कुछ लोग कॉमेंट करते हैं, मुझे पता है, मुझे भी अच्छा लगता है कि मैं भी डिजिटल बोर्ड लगाऊं, लेकिन ड्यू टू सम सर्कमस्टांसेस थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा यार, मतलब फिर आगे हम लोग लगा देंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। राहुल सर आपको नहीं छोड़ने वाले, राहुल सर आपके लिए हमेशा रहेंगे। अभी तो टीम बिल्डअप भी कर रहे हैं यार, ठीक है ना, तो वो सब चीज़ भी आपको आते रहेंगे, मिलते रहेंगे, बहुत टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड उस जमाने में एक पार्टी हुआ करता था। पार्टी मतलब क्या होता है, ब्लैक कलर का पट्टा, मतलब प्लेन चीज, और उसके ऊपर खड़ू बोलते हैं, खड़ू मतलब चौक, ठीक है ना, चौक आपको पता है खड़ू बोला जाता है, मराठी में खड़ू म्हणतात त्याला। तो ये खड़ू लेके हम लोग क्या करते थे, ऐसा लिखते थे, तो अ, अ से अनार, आ, ई से इमली, अ आ ई ई पढ़ाते थे, क ख ग घ पढ़ाते थे। तो ये सब चीज़ धीरे धीरे शुरुआत हुआ ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड में। एंड यहाँ पे बहुत सारे फंड्स गवर्नमेंट ने दिए, बहुत सारे स्कूल्स में जा जाके स्कूल्स बिल्डअप किए, बहुत सारी जगह जाके स्कूल्स को बिल्डअप किया। वहाँ पे जो भी इक्विपमेंट्स की जरूरत होती है, जैसे कि एटलीस्ट दो क्लासरूम होना जरूरी है, ठीक है ना, टू एटलीस्ट टू क्लासरूम होना जरूरी है, टॉयलेट्स होना जरूरी है। तो जो भी मैंडेटरी चीज़ होती है ना जो स्कूल में होने चाहिए, क्योंकि हम लोग ने ये सब चीज़ देखा है। आप अपने स्कूल में जाओ, कोई कोई तो गवर्नमेंट स्कूल में भी पढ़ते होंगे मेरे हिसाब से, तो गवर्नमेंट स्कूल की हाल आप देखोगे तो ठीक है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी है, लेकिन वो गवर्नमेंट की तरफ से आ रहा है, तो एटलीस्ट दो क्लासरूम होना जरूरी है, टॉयलेट्स होना जरूरी है, फिर एटलीस्ट दो टीचर फीमेल का होना जरूरी है, क्योंकि फीमेल टीचर की बात क्या होती है, वो थोड़ी सॉफ्ट होती है। जैसे आ, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो मेल होते हैं, जैसे कि मैं तो बहुत सॉफ्ट हूँ, मैं भी फिर भी मैं नहीं डांटता इतना, लेकिन कुछ ऐसे मैंने प्रोफेसर्स को, कुछ ऐसे टीचर्स को देखे हैं जो मेल होते हैं, आदमी होते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, बहुत डांटते हैं अपने बच्चों को, मारते भी है, वो स्टिक रहता है ना मुझसे ले धाड़ धाड़, हम लोग बचपन में बहुत मार खाते थे यार। तो यार ये सब चीज़ें जो है ना वो आप लोग को भी पता होगा, करेक्ट है। तो एटलीस्ट दो क्लासरूम होना, फीमेल टीचर का होना जरूरी है, क्योंकि बच्चों को वो चीज़ कंट्रोल कर पाते हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से मना पाते हैं, तो वो चीज़ हो गया। साथ ही में ब्लैक बोर्ड होना, मैप्स होना, लैबोरेटरी में कुछ अपैरेटस बोलते हैं, इक्विपमेंट्स होना, क्योंकि लैब में भी कुछ ना कुछ दिखाओगे ना यार, तो लैबोरेटरी में होना, एक प्लेग्राउंड होना, एटलीस्ट छोटा सा एक प्लेग्राउंड हो जिसमें बच्चे खेल सके पीटी पीरियड के दौरान, फिजिकल ट्रेनिंग के दौरान कुछ इक्विपमेंट्स हो जाए, तो ये सभी चीजें जो है वो धीरे धीरे गवर्नमेंट ने हेल्प करने लगी और गवर्नमेंट अपनी तरफ से ये स्कीम्स जो है लाने लगी, करेक्ट है। तो लगभग एक टाइम आया 1994 के टाइम, तो 1994 में क्या हुआ, यहाँ पे जो स्कीम था उसको धीरे धीरे और ज्यादा एडवांस करते गए और धीरे धीरे और भी क्लासरूम्स को जोड़ते गए कि पहले दो क्लासरूम की सुविधा थी, अब तीन कर दिया, चार कर दिया, तो धीरे धीरे ये सब चीज बढ़ाने लगे एंड धीरे धीरे ऐसा करने लगे कि एक स्कूल में एटलीस्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स भी एनरोल कर सके, हंड्रेड स्टूडेंट्स भी एक साथ बैठ के पढ़ सके, तो ये सभी चीज धीरे धीरे आने लगी। फिर साथ ही में बहुत सारे ऐसी प्रायोरिटीज लाने लगे गवर्नमेंट की आप सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स को पढ़ा सकते हो उस स्कूल में, गर्ल्स स्कूल भी लाने लगे, गर्ल्स को भी इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए, क्योंकि वो टाइम पे अगर आप देखोगे 1951 में हमारा लिटरेसी रेट, लिटरेसी लेवल 17% क्यों था, क्योंकि यार बहुत कम ऐसे पेरेंट्स होते होंगे जो गर्ल्स को बाहर भेजते थे पढ़ने के लिए, ठीक है ना, क्योंकि यार वो लोग को ऐसा लगता था कि गर्ल्स जो है वो सिर्फ चूल्हा बर्तन करने के लिए बनी है, वो एक्सप्लोर नहीं कर सकते बहुत सारी चीज़ों को, करेक्ट है। लेकिन ये चीज़ को गलत साबित किया गया एंड आज आप देख सकते हो लगभग यार मतलब फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो हो गया, यानी कि गर्ल्स जितना पढ़ते हैं उस, जितना बॉयज़ पढ़ते हैं उतना गर्ल्स भी पढ़ते हैं, तो ये सभी चीज़ हो गया। तो गर्ल्स के लिए भी गवर्नमेंट ने बहुत सारा प्लान किया। एंड साथ ही में एक और चीज़ के ऊपर क्या कि जो पहले कास्ट वगैरह का जो सीन चलता था, अभी तो काफ़ी कम हो गया, लेकिन पहले जो कास्ट वगैरह का जो सीन चलता था, जैसे शेड्यूल कास्ट हो गए, शेड्यूल ट्राइब्स हो गए, फिर अदर बैकवर्ड कास्ट होते हैं, ये सबको भी एक प्रॉपर जगह दिया गया, उनको रिजर्वेशन प्रोवाइड किया कि यार आप आओ यार पढ़ो आके, आपको भी हक है पढ़ने का, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है that is all the caste are similar and ऐसा लिखा गया है। और खास करके जो ये थोड़े से जो बैकवर्ड कास्ट के लोग हैं जिनको पढ़ने को अनुमति नहीं मिलती थी एक ज़माने में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से इनको भी पढ़ने की अनुमति है और आप आओ, जितने ओपन कास्ट के बच्चे हैं उनके साथ बैठ के आप पढ़ सकते हो बिंदास, कोई आपको रोके रोकेगा नहीं। तो ये सुविधा लाई गई, गवर्नमेंट ने बहुत सारी चीज़ें अपॉइंट की एंड धीरे धीरे ये सब चीज़ और अच्छे से बढ़ने लगा। फीमेल टीचर्स को अपॉइंट किया जाने लगा, अच्छे अच्छे टीचर्स को लाने गए। फिर डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम जिसको डीपीईपी बोलते हैं, ठीक है ना, डीपीईपी डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम बोलते हैं। डीपीएपी सिस्टम के थ्रू एक प्रोग्राम लागू किया गया जिसमें मेन मकसद यही था कि किस प्रकार एजुकेशन को एनहांस किया जाए, एजुकेशन को एक मेन हथियार बनाया जाए और अगर बच्चा एजुकेशन ले लेता है, एटलीस्ट प्राइमरी एजुकेशन ले लेता है, तो उसको दुनियादारी की समझ आ जाती है और वो अपने आप में ही आगे बढ़ने लगता है धीरे धीरे। तो बहुत सारे स्टेट्स में ये सब चीज़ लागू किया गया, इंक्लूडिंग महाराष्ट्र ऑल्सो। महाराष्ट्र में भी ये जो पिछड़े जो चीज़ें चल रही थी, ये लोग पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस नहीं करते, तो वो भी चीज़ महाराष्ट्र में लागू होने लगी धीरे धीरे, ठीक है ना। एंड साथ ही में हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस का कुछ क्राइटेरिया बनाया गया कि बच्चे आके पढ़ेंगे और साथ में बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स बनाए गए जिसमें प्राइमरी एजुकेशन प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है ना, अल्टरनेटिव एजुकेशन प्रोवाइड किया जाएगा, फिर सोसाइटी के बारे में अवेयरनेस क्रिएट किया जाएगा, इन्वायरमेंटल अवेयरनेस क्रिएट किया जाएगा, अलग अलग चीज़ के बारे में ज़्यादा नॉलेज दिया जाएगा और ये सब चीज़ें धीरे धीरे लागू होने लगी। एंड साथ ही में एक और बहुत अच्छी चीज़ लागू हुई गवर्नमेंट के स्कूल्स में, जो कि था दोस्तों मिड डे मील। जैसे कि बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जो यार दो वक्त का खाना भी नहीं खा पाते थे, तो एटलीस्ट मिड डे मील जो होता था, मिड डे मील क्या था, जैसे आप जानते होंगे जो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं उनको जब स्कूल वो जाते हैं तो जैसे हमारा लंच ब्रेक होता है तो हम अपना टिफिन लेके जाते हैं, हम खाते हैं बहुत सारे प्राइवेट स्कूल में, लेकिन गवर्नमेंट स्कूल में मेनली क्या होता है, मिड डे मील होता है, यानी कि उनको लंच प्रोवाइड किया जाता है या फिर जो भी बोलो, लंच बोलो, नाश्ता बोलो, जो भी बोलो, तो ये प्रोवाइड किया जाता है, तो उसको मिड डे मील बोला जाता है। तो ये इसकी शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ पंचानवे में, नाइनटीन नाइन्टी फाइव में इसकी शुरुआत की गई थी प्राइमरी एजुकेशन के अंदर ही, कि बच्चों को एटलीस्ट जो है क्या किया जाएगा, प्रॉपर नरिशमेंट प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि एक तरीके से जो बच्चे कमजोर हो जाते हैं, जिनको बहुत ही गरीब घर से आए हैं, उनको खाना भी नसीब नहीं होता है, तो स्कूल में पढ़ाया भी जाएगा और साथ में आपको खाना भी दिया जाएगा। तो ये सभी चीज़ धीरे धीरे होने लगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि यार ये सब चीज़ें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो यही था हमारा प्राइमरी प्राइमरी एजुकेशन के बारे में जो भी हमारे पास नॉलेज था, हमने आपको प्रोवाइड करने की कोशिश की है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का जो लेक्चर है मैं समाप्त करता हूँ। बहुत बड़ा लेक्चर नहीं लेना चाहता हूँ मैं, हमेशा हम बोलता हूँ मैं, तो टेंशन नहीं लेना आपको। फटाफट से मैं लेक्चर नंबर टू आपके लिए लेकर आ जाऊंगा, जस्ट अगले ही दिन लेकर आ जाऊंगा, और आपको इसके आगे का एजुकेशन यानी प्राइमरी के बाद सेकेंडरी एजुकेशन क्या होता है और बाकी की जो चीज़ें हैं वो हम डिस्कस कर लेंगे अगले लेक्चर में। तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, आपके राहुल सर आपके साथ है, ठीक है। तो बस आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों, कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना यार, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.